तो Tata motors में प्रॉफिट, पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग करने का टाइम आ चुका है। क्यों आया है? क्योंकि यहाँ पे देखिए एक अच्छा मूवमेंट आ गया। हमने जो ट्रेड लिया था उसके ऊपर देखिए ज़बरदस्त मूवमेंट आ गया। हमारा एंट्री यहाँ पे था 424-25 के आसपास में, और उसके बाद देखिए कंटिन्यू मार्केट ऊपर गया और 435 के ऊपर आ गया, और हमारा 435 आसपास में ही प्रॉफिट बुकिंग का जोन था। अब क्या ट्रेड था, कैसे था, उसको पूरा एक्सप्लेन करूंगा, तो पूरा समझिए उसको। हमने लिया था ट्रेड, ये लिया था कि 425 का जो कॉल था Tata motors का, इसको हमने बाय किया था, 11 में बाय किया था, अभी 17 चल रहा है, उसको भी दिखाऊंगा कितना कॉस्ट लग रहा था, पहले इसको समझिए। तो एक लोट इसमें बाय था और इसके साथ में क्या था कि हमारा 445, ये 445 वाला दो लोट सेल था, तो ये दो लोट इसका सेल था। अभी देखिए अभी इसमें क्या चल रहा है सीन, उस टाइम हमें 4600 का कॉस्ट पड़ रहा था ये स्प्रेड बनाने में, और अभी जो स्प्रेड बनाने में कॉस्ट पड़ रहा है वो 7000 से ऊपर का कॉस्ट पड़ रहा है, यानी कि ढाई हज़ार रुपये ऑलरेडी हम प्रॉफिट में आ चुके हैं पर लोट के हिसाब से, पर ट्रेड के हिसाब से। अब देखिए इसमें अगर हम उस टाइम बनाए होते तो इस चीज़ को समझिए, ग्यारह रुपये में हमने ये वाला कॉल, ग्यारह रुपये आसपास में हमने ये वाला कॉल, ग्यारह रुपये पाँच पैसे जीरो पॉइंट फाइव इतना में हमने ये वाला कॉल बाय किया था, और इसके अगेंस्ट में हमने सेल कौन सा किया था, सेल हमने किया था, एक मिनट वो कहाँ गया, इस सेल वाला ट्रेड, हाँ ये सेल वाला ट्रेड, तो सेल हमने किया था तीन रुपये नब्बे पैसे में दो लोट, तीन पॉइंट नाइन जीरो में हमने दो लोट सेल किया था। अब देखिए ये दोनों ट्रेड को अब अगर हम करते हैं तो उस टाइम हमें छियालीस सौ तीस पड़ रहा था, अभी हम अगर कॉस्ट पे बनाते हैं ये करंट लेवल पे तो हमें पड़ रहा है सात हज़ार, यानी कि हमें चौबीस सौ का प्रॉफिट चल रहा है। तो हम पार्शियल प्रॉफिट बुक करेंगे। अब हमारा इसमें नीचे जाएगा तो रिस्क कितना हो जाएगा, डेढ़ दो हज़ार का हाईएस्ट रिस्क हो जाएगा, और ऊपर जाएगा तो क्या होगा उसके लिए समझिए, ऊपर अगर जाता है 650 के ऊपर, पे ऑफ ग्राफ को ही समझ लीजिए। देखिए इसके रिस्क को समझिए, तो नीचे का रिस्क हमने पूरा कम कर लिया क्योंकि हमने एक लोट एग्जिट किया, तो अब हमारे पास क्या बच रहा है कि एक लोट बच रहा है, यानी कि 50% क्वांटिटी बच रहा है, जिसमें हमने 50% क्वांटिटी पे ढाई तीन हज़ार आसपास का प्रॉफिट बना लिया। अब जो बचा हुआ है 2000 आसपास का भी अगर नीचे पूरा मार्केट चला जाता है तो लॉस हो जाएगा, और ऊपर जाएगा, देखिए ऐसा होगा नहीं क्योंकि प्रैक्टिकली ये सब कम होता है, आपको ध्यान में रखना है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज करना है, आप हमेशा प्रॉफिट में ही निकलेंगे। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का जो रूल है उसको आप समझ लीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, और वो चीज़ मैं आपको बार-बार इस यूट्यूब चैनल पे बताते रहता हूँ, तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई भी खर्च नहीं लगता उसमें। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि अब ये जो लेवल है, अब हमें मैक्सिमम लॉस टेंशन कहाँ पे होगा, मेन टेंशन स्टार्ट होगा जब चार सौ साठ पैंसठ के ऊपर निकलने लगेगा तब, और वहाँ पे हम क्या करेंगे, हार मान लेंगे और ट्रेड से एग्जिट कर जाएंगे, जो भी प्रॉफिट लॉस होगा। अगर वहाँ नहीं जाता है और उससे पहले ही मार्केट इधर एक्सपायरी हो जाता है तो हमें जैकपॉट प्रॉफिट मिलेगा। ऊपर जाता है तो ये रिस्क होता है, इसको आप समझ लीजिए। नीचे का रिस्क हमने क्लियर कट डिफाइन कर लिया, और ऊपर में जब स्टॉप लॉस आएगा तो उसको एग्जिट कर जाएंगे। बस यही चीज़ें होती है, इसको अगर आप सही से समझेंगे तो हर एक ट्रेड में आपको प्रॉफिट ही होगा।